तो हेलो दोस्तों, नमस्कार जी। एक बार पुनः आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं आपका दोस्त प्रकाश कछावा फिर एक नई जानकारी के साथ आप सभी के बीच उपस्थित हूँ। तो आज हम जानेंगे कि नागपंचमी का त्यौहार श्रावण महीने में क्यों मनाया जाता है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। पौराणिक कथा के अनुसार जन्मेजय अर्जुन के पौत्र राजा परीक्षित के पुत्र थे। जब जन्मेजय ने पिता की मृत्यु का कारण सर्पदंश जाना, यानी कि सर्पदंश का अर्थ है कि सांप का काट लेना, तो उसने बदला लेने के लिए सर्पसत्र नामक यज्ञ का आयोजन किया। यानी कि उसने जो है सांपों की प्रजाति को नष्ट करने का निर्णय लिया कि इस प्रजाति को मैं बिल्कुल ही नष्ट कर दूंगा। और जो राजा थे वो काफ़ी क्रोधित थे, तो उसी समय उन्होंने जो है सर्पसत्र नामक यज्ञ का आयोजन करवाना शुरू किया और नागों की रक्षा के लिए यज्ञ को ऋषि आस्तिक मुनि ने श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन रोक दिया। तो उन्होंने जो है ऋषि आस्तिक मुनि ने नागपंचमी के अवसर पर ही जो सांपों को नष्ट करने के लिए, उनकी प्रजाति को समाप्त करने के लिए जो राजा जो है वह यज्ञ के लिए चले गए थे, तो उसी को जो है उन्होंने रोक दिया था। और रोकने के बाद ऋषि मुनि ने नागों की रक्षा की और इसी वजह से तक्षक नाग के बचने से नागों का वंश बच गया। आग के ताप से नाग को बचाने के लिए ऋषि आस्तिक मुनि ने उन पर जो है कच्चा दूध डाला था और कच्चा दूध डालने के बाद ही हिंदू धर्म में नागपंचमी मनाई जाने लगी और वहीं से नाग देवता को दूध चढ़ाने की परंपरा शुरू हुई। आपको जो है ऐसी जानकारी अच्छी लगी होगी और अभी तक आपको पता नहीं था कि आखिर नागपंचमी क्यों मनाई जाती है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मिलते हैं ऐसी ही रोचक जानकारी के साथ ऐसी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।